Hello everyone, welcome back. तो जैसा कि हम बना रहे E-commerce Fullstack Website with React JS and Spring Boot, and पिछले वीडियो में हमने इसका फ्रंट एंड जो है वो ऑलमोस्ट कंप्लीट कर लिया था। ना इस वीडियो में हम आ, इसका बैक एंड बनाएंगे Spring Boot का यूज़ करके। आ, तो Spring Security and JWT को यूज़ करेंगे ऑथेंटिकेशन के लिए and sign up and sign in के लिए एपीआई बनाएंगे, ठीक है। So before starting let me show you the first demo. तो यहाँ पर आप देख सकते हैं ऑथ एंड साइन अप मेरा एंड पॉइंट है एंड यहाँ पर मुझे फर्स्ट नेम देना है। So let me give here like Shyam दे देता हूँ एंड ईमेल में भी श्याम दे दूंगा, uh, श्याम, ठीक है। एंड जैसे ही मैं सेंड पे क्लिक करता हूँ तो आप देख सकते हैं मेरे पास साइन अप सक्सेस का मैसेज आ चुका है एंड यहाँ पर टोकन जनरेट होके आ चुका है, ठीक है। Now let me sign in this as well. So sign in के लिए भी मैं यहाँ पर श्याम का जीमेल दे दूंगा एंड यहाँ पर मैंने पासवर्ड दे दिया हुआ है, ठीक है। So let me send and आप देख सकते हैं साइन इन सक्सेस आ चुका है, ठीक है। So now without wasting any time guys, let's get started. तो सबसे पहले तो आप अपनी कोई भी मनपसंद आईडी ओपन कर लीजिए। आप चाहे तो स्प्रिंग टूल्स का यूज़ कर सकते हैं, एक्लिप्स का भी यूज़ कर सकते हैं एंड आप चाहे तो इंटेलिजे आईडी का भी यूज़ कर सकते हैं। मैं यहाँ पर स्प्रिंग टूल्स का यूज़ करने वाला हूँ। So let me open my S T S I D and यहाँ से मैं न्यू प्रोजेक्ट क्रिएट कर सकता हूँ, ठीक है, स्प्रिंग स्टार्टर प्रोजेक्ट पे क्लिक करके। लेकिन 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 गाइस, अगर आप इंटेलिजे आईडी या फिर एक्लिप्स का यूज़ कर रहे हैं, ठीक है, तो इसमें आपको ऐसे नया प्रोजेक्ट क्रिएट करने का ऑप्शन नहीं मिलेगा, ठीक है। तो आप अगर आप इंटेलिजे या एक्लिप्स कर रहे हैं तो आपको कैसे करना है वो मैं आपको बाद में बताऊंगा, पहले let me finish this, okay. तो सबसे पहले तो आपको यहाँ पर नेम दे देना है, ई कॉमर्स यूट्यूब दे देता हूँ, ठीक है। एंड इसके अलावा यहाँ पर इसका टाइप जो है वो मेवन रहेगा, पैकेजिंग है वो जार रहेगी, जावा वर्जन 17 रहेगा एंड ग्रुप है यहाँ पर डॉट कॉम के बाद गाइस आप ना आप अपनी कंपनी का नेम दे सकते हैं या फिर आपकी जो ब्रांड है इसका नेम दे सकते हैं, ठीक है। तो मैंने यहाँ पर जोश दिया हुआ है, so let it be. And इसके बाद डिस्क्रिप्शन, यहाँ पर जो डिस्क्रिप्शन है यहाँ पर आप कोई भी डिस्क्रिप्शन दे देते हैं। So let me give it E commerce backend system, okay. And इसके बाद आपको नेक्स्ट पे क्लिक कर देना है एंड यहाँ से आपको डिपेंडेंसीज सिलेक्ट कर लेनी है, कौन कौन सी डिपेंडेंसीज आप अपने प्रोजेक्ट में यूज़ करने वाले हैं। सो, सबसे पहले तो MySQL driver select कर लूँगा, Spring Security का भी यूज़ करेंगे हम, Spring Boot dev tool का यूज़ करेंगे स्प्रिंग वेब का यूज़ करेंगे, स्प्रिंग डेटा जेपीए का यूज़ करेंगे एंड वैलिडेशन को भी सिलेक्ट कर ही लेते हैं, ठीक है। Now let's click on the finish. So जैसे ही फिनिश करेंगे आप देख सकते हैं यहाँ पर अपना आपका प्रोजेक्ट जो है वो क्रिएट होना स्टार्ट हो जाएगा, ठीक है। यहाँ पर आप देख सकते हैं। ओके, सो जब तक ये क्रिएट होता है let me show you like अगर आप इंटेलिजे और एक्लिप्स यूज़ करें तो आपको कैसे प्रोजेक्ट इनिशियलाइज करना है। तो आपको सर्च करना है स्प्रिंग इनिशियलाइजर एंड जो सबसे पहली वेबसाइट आती है उस पर क्लिक कर देना है, ठीक है। यहाँ पर भी सेम स्ट्रक्चर है गाइस। यहाँ प्रोजेक्ट में आपको प्रोजेक्ट का टाइप सिलेक्ट कर लेना मेवन, इसके बाद लैंग्वेज जावा रहने देनी है एंड Spring Boot जो इसका वर्जन 3.1.1 ही रहने देना है। इसके बाद यहाँ पर ग्रुप की जगह आप अपनी कंपनी का नेम लिख सकते हैं, तो मैं जोश लिख दूंगा एंड uh, यहाँ पर मुझे नेम देना है तो ई कॉमर्स यूट्यूब दे सकते हैं आप। इसके अलावा डिस्क्रिप्शन दे सकते हैं, मैं नहीं दूंगा अभी के लिए। एंड uh, या यहाँ पर पैकेजिंग जो है वो जारी रहने देंगे और इसके अलावा यहाँ पर इसका वर्जन है वो 17 रखेंगे, ठीक है। ये स्टेबल वर्जन है। एंड डिपेंडेंसी को आपको सिलेक्ट करने के लिए यहाँ पर ऐड डिपेंडेंसी पे क्लिक करना है, यहाँ से आप सर्च कर सकते हैं, ठीक है। स्प्रिंग डेव टूल, फिर डेटा जेपीए, डेटा जेपीए वगैरह, ठीक है। सो ये डेटा जेपीए आ गई, spring dev, spring boot dev tool, spring web, spring web, Spring Security, ठीक है। आ, और भी और कोई बची है क्या? आई थिंक वैलिडेशन एक थी, सो वैलिडेशन को भी आप सिलेक्ट कर सकते हैं, ठीक है। इसके बाद जनरेट पे क्लिक कर देना है, तो क्या होगा कि आपका प्रोजेक्ट डाउनलोड हो जाएगा एंड इसके बाद इसको अनजिप करके आप अपने आईडी में इंपोर्ट कर सकते हैं। Now let me go to my S T S I D and यहाँ पर हमारा प्रोजेक्ट क्रिएट हो चुका होगा। Let me find it, e commerce YouTube यहाँ पर हुआ है, ठीक है, देख सकते हैं ये वाला। So now what I will do, सबसे पहले तो इसको रन करते हैं, ठीक है। और हमें एरर मिलेगा क्योंकि हम यहाँ पर MySQL ड्राइवर का यूज़ किया है, लेकिन हमने इसकी आ, इसको कनेक्ट करने के लिए ड्राइवर क्लास नहीं दिया हुआ है, ठीक है। तो ये एरर हमें मिला है। So what I will do, let me go to application dot properties एंड यहाँ पर सबसे पहले तो मैं सर्वर दे देता हूँ, पोर्ट दे देता हूँ, ठीक है, कि हमारी एप्लीकेशन कौन से पोर्ट पे रन होनी चाहिए। तो सर्वर डॉट पोर्ट, ठीक है, पोर्ट मैं दूंगा फाइव फोर फाइव फोर पे ये रन होनी चाहिए। अब इसके, इसके बाद मुझे ड्राइ हाँ, MySQL का ड्राइवर क्लास मुझे देना है, ठीक है। ये बोल रहा है कि fail to determine suitable driver class, तो हमने ड्राइवर क्लास नहीं दिया हुआ है। So let me find driver class on internet. So what I will do, यहाँ पर आप देख सकते हैं मैंने spring dot I O means ये स्प्रिंग की जो ऑफिशियल वेबसाइट है, यहाँ से आपको extending data with MySQL ये सर्च करिएगा आप तो आपको इस पेज पे रिडायरेक्ट कर देगा। एंड यहाँ पर आपको इसका सूटेबल ड्राइवर क्लास मिल जाएगा। And let me find it, या यहाँ पर आप देख सकते हैं। So let me copy this and यहाँ पर चला जाऊँगा, कंट्रोल we, okay, and इसको मैं कर लूँगा कंट्रोल एक्स एंड यहाँ से यहाँ पर पेस्ट कर दूंगा, ठीक है, ओके। एंड uh, ये जो स्पेसिफिकेशन है वो हमारे लोकल MySQL, जो हमारा लोकल MySQL है इसको कनेक्ट करने के लिए है। यहाँ पर इस इन्होंने वेरिएबल दिया हुआ है, ठीक है, MySQL होस्ट। तो ये अभी हमारा लोकल होस्ट रहेगा क्योंकि हम ना MySQL हमारा जो है मीन्स हमने इंस्टॉल किया हुआ है, इसी को हम यूज़ करने वाले हैं। MySQL कमांड लाइन को ओपन कर लिया, ठीक है। एंड यहाँ पर मैं अपना पासवर्ड दे के इसको लॉगिन कर लूँगा। So let me give my password, I think and so या सो मैंने लॉगिन कर लिया है। एंड अब मैं यहाँ पर क्या करूँगा कि एक डेटाबेस क्रिएट करूँगा, ठीक है, सो जिसका हम इस प्रोजेक्ट में यूज़ करेंगे। सो क्रिएट डेटाबेस एंड यहाँ पर डेटाबेस का नेम देना है, तो e commerce YouTube, and let me copy this database as well, copy and hit करूँगा। सो ये क्या बोल रहा है, error, syntax error check, create database e commerce YouTube. Okay, so ये बोल रहा है कि आप हाइफन यूज़ नहीं कर सकते, यहाँ पर मुझे ये वाला यूज़ करना पड़ेगा। Now let me copy this again, okay, and फिर से मैं हिट कर दूंगा enter and आप देख सकते हैं query okay, one row affected. So हमारा डेटाबेस क्रिएट हो चुका है। अब इसको देखने के लिए मुझे शो डेटाबेसेस, सारे डेटाबेसेस यहाँ पर दिखाएंगे। सो ये वाला, नॉट ये ई कॉमर्स यूट्यूब आप देख सकते हैं यहाँ पर, ठीक है, ई कॉमर्स यूट्यूब ये वाला डेटाबेस अभी हमने क्रिएट किया है एंड इसको हम यहाँ पर यूज़ करने वाले हैं। सो यहाँ पर डेटाबेस का नेम मुझे दे देना, डीबी एग्जाम्पल को हटा के हम हमारा ही डेटाबेस का नेम दे देंगे ई कॉमर्स यूट्यूब। ओके, इसके अलावा spring data source dot user name, यहाँ पे आपका यूज़र नेम देना है जो आपने MySQL आपने इंस्टॉल किया होगा आपके मशीन में, उस टाइम आपने जो यूज़र नेम दिया होगा वो यूज़र नेम देना है। बाय डिफ़ॉल्ट वो रूट रहता है तो मेरा भी रूट ही है, ठीक है। इसके अलावा यहाँ पर पासवर्ड देना है, ठीक है, तो आपने जो भी पासवर्ड दिया होगा वो दे देना। आ, मेरा कुछ आ, ऐसा है तो मैं यहाँ पर दे देता हूँ, ये मेरा पासवर्ड मैंने यहाँ पर दे दिया है। एंड इसके बाद इसको कुछ छेड़छाड़ी नहीं करनी, ये रहने देना है, ये सब ऐसे ही रहने देना। Now let me save it and run it again. इस बार हमें कोई एरर नहीं मिलेगा। ओ, फिर भी मिल गया। क्या मिला है इस बार? If you want to embedded database please put on the class path 30306 localhost e-commerce. Okay, so let me go to pom.xml and uh, इसका जो MySQL ड्राइवर की डिपेंडेंसीज है, uh, MySQL connector जे Spring Boot नहीं, अरे कहाँ गई, अभी तो थी यहाँ पर। Spring Starter and Spring Boot MySQL connector J, ये जो रन टाइम है इसको मैं यहाँ पर प्रोवाइडेड दे दूंगा, ठीक है। Now let me check, अगर प्रोवाइडर में भी गाइस इश्यू आता है तो आप इसको फिर से रन टाइम दे सकते हैं, ठीक है। ओके, तो इस टाइम हमारी एप्लीकेशन सक्सेसफुली रन हो चुकी है, आप देख सकते हैं हमें यहाँ पर पासवर्ड मिल चुका है। Now let me run this application on browser. Okay, local host 5454 पे चल रहा है ना ये हमारा।
ओके, तो इसने हमें क्या किया, लॉगिन पे रीडायरेक्ट कर दिया, क्योंकि हम Spring Boot का, Spring Security का यूज़ कर रहे हैं ना, इसलिए। ओके, सो हमारी एप्लीकेशन सक्सेसफुली रन हो रही है। अब क्या करेंगे कि Spring Security के लिए कॉन्फ़िगरेशन, आ, लिखेंगे। So let me close this as well, इसकी भी अब ज़रूरत नहीं है, अब इसको भी मैं मिनिमाइज़ कर दूंगा। एंड यहाँ पर पैकेज में एक नया पैकेज बना लूँगा मैं, new package and, uh, com dot Zosh dot, uh, config, ठीक है, इसमें हम सारी अपनी कॉन्फ़िगरेशन रखेंगे। So let me now create one class inside this. So app config, right, app con, app config and finish. Okay, इसके बाद इसको एनोटेट कर देते हैं कॉन्फ़िगरेशन से, कॉन्फ़िगरेशन, क्योंकि ये हमारा कॉन्फ़िगरेशन क्लास है। And now here I have to write one method. So public security field, uh, security filter chain आएगा, security filter chain ये वाला। Okay, and security filter chain name दे देता हूँ। इसके बाद यहाँ पर मुझे H T T P security, H T T P and throws exception, ठीक है, अगर कोई एक्सेप्शन आता है तो it will throws exception. And now let me return, अभी के लिए मैं नल रिटर्न कर देता हूँ ताकि ये मुझे कोई एरर ना दे। एंड ये जो हमारी मेथड्स है इसको हमें बिन से एनोटेट करना पड़ेगा, ठीक है, क्योंकि ये हमारी सर्विस होने वाली है, इसलिए let me annotate with bean. And इसके बाद इस एच टी टी पी का यूज़ करके H T T P dot session management dot session creation policy, इसमें session creation policy stateless and okay. So guys यहाँ पर session management, session creation policy and session creation policy stateless मैंने क्यों दिया, क्योंकि यहाँ पर बाय डिफॉल्ट आप देख सकते हैं आ, इसका मीन्स लॉगिन मेथड आता है ना, तो ये क्या करता है कि इसकी कुकीज़ में, आ, जब भी हम यहाँ पर कोई पासवर्ड डालते हैं तो इसकी कुकीज़ में ये क्रेडेंशियल ऐड कर देता है, ठीक है। ये बाय डिफ़ॉल्ट हमें मेथड मिलती है Spring Security की वजह से, लेकिन हमें वो नहीं करना है। हम क्या करेंगे कि इसमें Jwt token का यूज़ करने वाले हैं, तो हमें इसका जो सेशन मैनेजमेंट क्रिएशन पॉलिसी है ना, इसको स्टेटलेस करना है। इसकी जगह हमें हम-, हमारा खुद का सेशन मैनेजमेंट यूज़ करना है। मीन्स हम क्या करेंगे कि लोकल स्टोरेज में टोकन वगैरह, आ, ऐड करके इसका यूज़ करेंगे, ठीक है। सो या इसलिए एंड इसके बाद now let me move to the next part, authorize request, authorize HTTP requests, okay. And इसके अंदर यहाँ पर मुझे ऑथोराइज लैम्बडा का यूज़ करके ऑथोराइज डॉट रिक्वेस्ट मैचर, ठीक है, यहाँ पर मैं रिक्वेस्ट मैचर दूंगा कि इस एंड पॉइंट, आ, इस एंड पॉइंट को जी, आ, जो भी एपीआई मैच करेगी इन सभी को हम सिक्योर करेंगे, बाकी सभी जो है वो, आ, परमिट ऑल कर देंगे। सो एपीआई जो भी हमारी एपीआई से, वो एपीआई से अगर स्टार्ट होती है, जिसका स्टार्टिंग एंड पॉइंट है वो एपीआई है, इसके बाद चाहे कुछ भी आए, इसलिए हमने डबल स्टार दिया है, लेकिन इसका स्टार्टिंग पॉइंट एपीआई है तो इसको हमें ऑथेंटिकेट करना है, ठीक है। सो इसको ऑथेंटिकेट कर देंगे सभी एंड पॉइंट को, एंड बाकी एनी अदर मेथड है, ठीक है, एनी अदर रिक्वेस्ट अगर आती है तो इसको परमिट ऑल कर देंगे। ऑल राइट, now इसके बाद हमें यहाँ पर जो हमने ऑथेंटिकेट किया है सभी मेथड को, इसके लिए हमें Jwt token validator लगाना पड़ेगा। सो हमारे पास अभी के लिए Jwt token validator नहीं है, ओके कोई बात नहीं, नहीं है तो इसको बना लेंगे। सो, अ, बना लेंगे या फिर, अ, ओके let me add, अ, ये क्यों आ रहा है भाई। सो ऐड फिल्टर बिफोर, ठीक है, कोई भी मेथड को, आ, जो भी मेथड हम यहाँ मीन्स हमारी होगी, इस मेथड को रन करने से पहले या फिर एक्सेप्ट करने से पहले इस फिल्टर को चेक करो कि ये वैलिडेट हो रहा है या नहीं हो रहा है, ठीक है। इसके अलावा यहाँ पर सी एस आर एफ वगैरह का जो इश्यू आता है तो इसको हम डिसेबल कर देंगे। C S R F, C S R F जो है ना, इसको हम डिसेबल कर देंगे। एंड, uh, कोर्स के लिए भी हम यहाँ पर कॉन्फ़िगरेशन लिखेंगे, कॉन्फ़िगरेशन सोर्स, ठीक है। एंड इसके अंदर न्यू course configuration source, new course config configuration source. Okay, तो जैसे ही मैंने इस पे हिट किया तो आप देख सकते हैं इसमें मुझे एक ओवरराइड मेथड दे दी, ठीक है। अब इस मेथड के अंदर हम इसको इम्प्लीमेंट करेंगे। So let me do this. यहाँ पर ओवरराइड ऑलरेडी है एंड यहाँ से हम अपना टास्क लिखना स्टार्ट कर सकते हैं, मीन्स हमारा कोड लिखना स्टार्ट कर सकते हैं, ठीक है। So course configuration CFG equal to new course configuration. Okay, now let uh, use this CFG, CFG dot set allow origin, set allow origins. So ये allow origins क्या है? Allow origins ये है कि हम कौन-कौन सी वेबसाइट से इस बैकएंड को एक्सेस करवाना चाहते हैं। तो यहाँ पर हमें वो सारी एपीआईज देनी है जिस पे हम अपना फ्रंट एंड रन करेंगे, ठीक है। So let me give it arrays dot as a list देंगे यहाँ पर एंड uh, या इस लिस्ट में let me copy URL from here. So सबसे पहले तो what I want to do is three thousand, ठीक है, क्योंकि हमारी जो React एप्लीकेशन है ना वो थ्री थाउजेंड पे चलती है लोकल होस्ट पे। तो एक तो इसको हमें अलाउ ओरिजिन देना है, मीन्स यहाँ से हम एक्सेस कर सके इस बैकएंड को। दूसरी वाली हमें एंगुलर, एंगुलर की देनी है, ठीक है, लोकल होस्ट। सो एंगुलर का जो लोकल होस्ट होता है वो फोर टू डबल टू पे चलता है, ठीक है, क्योंकि इस प्रोजेक्ट को हम एंगुलर में भी बनाने वाले हैं, ठीक है। तो ये एंगुलर का एक्सेस हमने दे दिया एंड React का, दोनों का दे दिया, ठीक है। सो या that's it for this. And अब नेक्स्ट मुझे क्या करना है कि यहाँ पर मैं मेथड डिफाइन कर सकता हूँ कि इतनी इतनी मेथड को मुझे अलाउ करना है, ठीक है। C F G dot set allow method, ठीक है। सो मेथड बेसिकली आप गेट पोस्ट डिलीट वगैरह दे, दे सकते हैं। यहाँ पर भी आप चाहे तो अरे लिस्ट दे सकते हैं, लेकिन मुझे ना सभी मेथड को अलाउ करना है, तो इसके लिए मैं क्या करूँगा कि कलेक्शन So collections dot singleton list, ठीक है, एंड सिंगलटन लिस्ट में मैं स्टार दे दूंगा ताकि यहाँ पर सभी मेथड अलाउ हो जाए, केवल पुट, पोस्ट, गेट या डिलीट नहीं, सभी मेथड जो जितने भी मेथड हम, अ, फ्रंट एंड से, अ, अलाउ करेंगे, मीन्स जो भी मेथड रन करेंगे वो सभी यहाँ पर अलाउ होगी। ओके, इसके अलावा, अ, C F G set credential, allow credential वगैरह को आप ट्रू कर सकते हैं, ठीक है। So let me give it true and, uh, set allow header हम यहाँ पर दे सकते हैं, ठीक है, कौन से हेडर हमें अलाउ करना है। सो हेडर में भी सेट अलाउ हेडर, ठीक है, सभी हेडर में दे, अ, अलाउ कर दूंगा, ऐसा नहीं है कि केवल एक ही हेडर, सभी हेडर में अलाउ करूंगा। So let me make it collection, इसी को यहाँ से कॉपी करके यहाँ पर पेस्ट कर दूंगा। एंड इसके अलावा C F G dot set expose header, ठीक है, एक्सपोज हेडर में हम कौन सा हेडर देंगे? So let me give it here array, array dot as a list, okay, and यहाँ पर आप जितने चाहे इतने हेडर्स दे सकते हैं। तो सबसे, आ, मुझे अभी के लिए तो केवल ऑथोराइजेशन देना है, ऑथोराइजेशन, ठीक है, जिसमें मैं अपना टोकन पास करूँगा। एंड यहाँ से इसकी मैक्स एज आप जो है वो फिक्स कर सकते हैं। तो let me max age fix it here, तो three six double zero L दे दूंगा। एंड यहाँ पर मैं रिटर्न कर दूंगा C F G now, C F G. Okay, तो I think इसी के साथ हमारा ये काम भी ख़त्म हो चुका है। Now let me move to next part, H T T P basic, ठीक है। इसके अलावा फॉर्म को भी अलाउ कर दूंगा, फॉर्म लॉगिन को। So form login and, uh, yeah I think that's it for this. ये क्या बोल रहा है? So method form type security has been deprecated since version 6.1, removal to quick fix available. Okay, no problem, इसको ऐसे ही रहने दो, कोई दिक्कत नहीं होगी। And H T T P dot build को यहाँ पर रिटर्न कर देंगे, ठीक है। तो ये हमारी, अ, Spring Security जो है वो हो चुकी complete. One more method guys हमें यहाँ पर ऐड कर रहे हैं कि जब भी हम कोई यूज़र क्रिएट करेंगे ना तो उसका पासवर्ड सबसे पहले हमें बिक्रिप्ट करना है या फिर हैश करना है। पासवर्ड को हैश करने के बाद हम डेटाबेस में सेव करेंगे, डायरेक्ट सेव नहीं करेंगे। तो इसके लिए मैं यहाँ पर मुझे एक पासवर्ड को, सॉरी, पासवर्ड को हैश करने के लिए मुझे यहाँ पर एक मेथड की ज़रूरत पड़ेगी, and that is nothing but password encoder. So let me write it, public password encoder, okay, and, uh, password encoder, okay. And, uh, इसको भी मुझे बीन बनाना पड़ेगा क्योंकि ये सर्विस है, इसको हम एज ए सर्विस यूज़ करने वाले हैं। एंड यहाँ पर मुझे रिटर्न करना पड़ेगा password encoder. So return new bcrypt, bcrypt password encoder, okay. So ये बीक्रिप्ट पासवर्ड एनकोडर के अंदर हमें पासवर्ड को हैश करने के लिए मेथड मिल जाएगी एंड पासवर्ड को कंपेयर करने के लिए भी इसके अंदर हमें मेथड मिलेगी। या password encoder, okay, password encoder को करते हैं import. So our this error will be resolve also. Okay, now, uh, यहाँ पर हमने नल नल दिया था, कहाँ पर, ये वगैरह यहाँ पर, ठीक है। ये सी एस आर एफ को ना मैं अभी के लिए नीचे कर देता हूँ। ये ऐड फिल्टर बिफोर में मैंने नल नल दिया हुआ ना, तो इसके लिए मुझे Jwt वैलिडेटर बनाना पड़ेगा। So let me make this Jwt validator. So इस पैकेज पे क्लिक करके एक क्लास बना लूँगा Jwt validator, Jwt validator, Jwt validator, okay. And ये Jwt वैलिडेटर है वो मैं यहाँ पर दे दूंगा, ओके। इसके बाद इसको इम्प्लीमेंट करते हैं। So new Jwt validator and यहाँ पर मुझे बेसिक ऑथेंटिकेशन फिल्टर क्लास देना पड़ेगा। So let me give it basic authentication filter class, authentication filter class, okay. और मुझे यहाँ पर एरर क्यों मिल रहा है, let me check. Hmm, so ये मैंने इम्प्लीमेंट नहीं किया ना इसलिए। So let me implement this, uh, Jwt validator now.
Okay, तो ये जो मेथड है इसको मुझे एक्सटेंड्स करना पड़ेगा वंस पर रिक्वेस्ट फिल्टर से। Extends once पर रिक्वेस्ट फिल्टर, ठीक है। एंड यहाँ पर लेट मी रिटर्न अभी के लिए नल कर देता हूँ, बाकी का देखा जाएगा। और अब यहाँ पर मुझे बोल रहा है, क्या बोल रहा है कि add unimplemented method. So let me add unimplemented method और let me remove this. Okay, ये मैंने अनइम्प्लीमेंटेड मेथड यहाँ पर ऐड कर दी। अब इस मेथड को हम इम्प्लीमेंट करेंगे। So let me remove this and start writing my code from here. Okay, string Jwt equal to request, ये वाली request, request dot get header, इसमें से हेडर निकालेंगे एंड हेडर के अंदर हमारा Jwt token होगा। सो, यहाँ पर मुझे हेडर देना है, कौन से हेडर के अंदर है। सो आई थिंक ये ऑथोराइजेशन, जब भी हम आ, कोई भी रिक्वेस्ट पास करेंगे तो इसके अंदर ऑथोराइजेशन हेडर के अंदर हमारा टोकन पास करेंगे, ठीक है। सो इसके लिए मैं जे डब्ल्यू ऐसे मैंने जो ऑथोराइजेशन लिखा है ना वो ऐसे मैं यूज़ नहीं करूँगा यहाँ पर। इसके लिए Jwt कांस्टेंट बनाऊँगा एक, ताकि हम इसका अपने होल एप्लीकेशन में यूज़ कर सके। So let me create one class for this and JWT constant, constant, okay, and इसके अंदर मैं बनाऊंगा public static final string secret key. Okay, so यहाँ पर मुझे सीक्रेट की दे देनी है। हम जब भी हम टोकन जनरेट करेंगे तो हमें इस की की ज़रूरत पड़ेगी। सो, आप कोई भी रैंडम कीज दे सकते हैं, जैसे कि मैंने ये वाली दे दी है, ठीक है। ओके, एंड इसके बाद यहाँ पर मुझे वन मोर चाहिए, स्टेटिक फाइनल, एंड ये भी स्ट्रिंग ही रहेगा, ठीक है। यहाँ पर हम अपना हेडर दे देंगे। So J W T header equal to authorization. Okay, now we will use this authorization. Okay, uh, so let me use here JWT constant Jwt constants dot Jwt header. Okay, यहाँ से मैंने अपना हेडर निकाला। इसके बाद I will check if JWT not equal to null, means ये नल नहीं है, इसमें हेडर है, तो हमें आगे प्रोसीड करना है। So let's proceed, JWT equal to JWT dot substring and यहाँ पर मैं दे दूंगा सेवन। अब सेवन किस लिए गाइस, क्योंकि यहाँ पर जो हमारा टोकन होगा ना वो कुछ ऐसा होगा, let me show you that, bearer करके होगा एंड इसके बाद यहाँ से हमारा टोकन स्टार्ट होता हो रहा होगा। तो ये बेरर कीवर्ड जो है इसको एक्सट्रैक्ट करने के लिए हमने J W dot substring seven का यूज़ किया है यहाँ पर। तो, हम्म, इसको काउंट कर सकते हैं, ये सेवन कैरेक्टर है, one two three four five six and seven, ठीक है। इसलिए इसको यहाँ से हम कर देंगे सब एक्सट्रैक्ट। सो या ये चीज़ है। Now let me move further and let me remove this as well, cancel. यहाँ पर ट्राई कैच का यूज़ करते हैं। Okay, and secret key, so let me import this secret key equal to key equal to keys dot, let me import this keys as well. So keys कहाँ से आएगी भाई? Okay, I think, uh, यहाँ पर ना मुझे Jwt token की डिपेंडेंसीज देनी पड़ेगी, वो हमने नहीं दी है, इसलिए यहाँ पर कीज नहीं आ रही है। So let me take J W T's dependency. इसको मैं ना, ये हमारा जो पहला वाला प्रोजेक्ट है इसकी डिपेंडेंसी से मैं उठाऊंगा Jwt की। So let me move to down parts and ये Jwt की डिपेंडेंसी आप देख सकते हैं, ठीक है। Okay, and let me copy this three dependencies and I will paste this here, e-commerce YouTube में pom.xml and यहाँ पर, ठीक है। सबसे लास्ट में मैं पेस्ट कर दूंगा Jwt token को।
Jwt token, इसके बाद Jwt implementation है, API है एंड जैक्सन है, ठीक है, इन तीन का यूज़ करने वाला है। Okay, now let me go to JWT not constant actually here. Now let me import. Okay, सबसे पहले तो मुझे इसको ना सेव्ड करना पड़ेगा। So let me control S. तो आप देख सकते हैं यहाँ पर डिपेंडेंसीज सेव्ड हो चुकी है। ये हमारा प्रोजेक्ट भी रिफ्रेश हो रहा है एंड रिफ्रेश हो चुका है। Now let me okay, तो अब जैसे मैंने इसको सेव किया, ये मुझे यहाँ पर सजेशन देना स्टार्ट कर दिया है इसने। So now let's move to next part. Okay, keys के बाद H H mask key from okay for, and यहाँ पर मुझे देनी है हमारी कीज, हमने जो Jwt कांस्टेंट में जो की दी हुई है वो। So Jwt constant dot secret key dot get byte, इसको बाइट करके हम इस यहाँ पर प्रोवाइड करेंगे, ठीक है। इसके बाद क्लेम्स एंड क्लेम्स, ठीक है, क्लेम्स निकालने के लिए हम हमने जो भी Jwt जनरेट करते टाइम जो भी क्लेम्स दिए होंगे वो हम यहाँ से निकाल सकते हैं। तो parse builder dot set sign in key with sign in key, and यहाँ पर मुझे की देनी है, and dot build parse claims, okay, parse claims JWT, and इसके अंदर से गेट बॉडी निकालनी है हमें। ओके वेट वेट, और ये क्लेम्स को मुझे इंपोर्ट करना पड़ेगा। नाउ ये जो क्लेम्स आया है, ठीक है, वो ऑब्जेक्ट के फॉर्मेट में होगा। सो, इसमें से मुझे ईमेल निकालना है। String email equal to string dot value of claims dot get, and यहाँ पर मुझे देनी है की, सो ईमेल। ओके, यहाँ से मिल चुका मुझे ईमेल। इसके बाद string authorities, authorities equal to string dot value of claims dot gets, and यहाँ पर भी मुझे कीज देनी है अथॉरिटीज़। सो ऐसे मैं अथॉरिटीज़ भी यहाँ से निकालूंगा टोकन में से, जितनी भी अथॉरिटी मैंने पास की होगी, ठीक है। ओके, अब इसके बाद यहाँ पर लिस्ट ग्रांटेड अथॉरिटी, इसको हम कन्वर्ट करेंगे ग्रांटेड अथॉरिटीज़ में, क्योंकि ये वाली जो मिलेगी वो हमें स्ट्रिंग के फॉर्मेट में मिलेंगी। So granted authorities, let me first import this list. Now granted authorities, granted authorities, where it is here. Okay, granted authorities, granted authority, and auths means authorities. Okay, authority util, I will use here authority util, authority utils dot comma separated string to authority, and यहाँ पर मुझे दे देनी है authorities जो भी string के फॉर्मेट में। अब इसको ये कन्वर्ट हो चुकी है कि ग्रांटेड अथॉरिटीज में। ओके, एंड नाउ यहाँ पर ऑथर, ऑथेंटिकेशन, ऑथेंटिकेशन, हाँ ये ऑथेंटिकेशन ये वाला नहीं, लेट मी रिमूव दिस, गलत ऑथेंटिकेशन मैंने यहाँ पर ले लिया। ऑथेंटिकेशन मुझे लेना है Spring Security वाला, ठीक है। And authentication equal to new user name password, यहाँ पर अथॉरिटीज, ईमेल, पासवर्ड, पासवर्ड की जगह हम नल दे देंगे। एंड इसके बाद यहाँ पर जो ऑथ्स है यहाँ पर अथॉरिटीज़ में ऑथ्स ही देंगे, ठीक है, सारी अथॉरिटीज़ आ जाएंगी, ठीक है। अब ये ऑथेंटिकेशन का यूज़ हम यहाँ पर करने वा-, आ, करेंगे, इसको, आ, सिक्योरिटी कॉन्टेक्स्ट होल्डर में सेट कर देंगे। तो security context holder dot get context dot set authentication, and यहाँ पर ऑथेंटिकेशन, ठीक है, ये हमने ऑथेंटिकेशन सेट कर दिया। नाउ हियर अगर कोई एक्सेप्शन आता है कैच में, ठीक है, अगर कोई एरर आता है तो यहाँ पर इसको थ्रो कर देंगे, throw bad credential exception, and यहाँ पर दे देंगे इनवैलिड टोकन, From Jwt validator, Jwt validator. Okay, and ये सब कुछ होने के बाद लेट मी ट्राई का ये वाला है, इसका ये है एंड इसका, इसके बाद यहाँ पर मुझे अब फिल्टर चेन है, इसको आगे मूव कर देना है। So do filter dot do filter, यहाँ पर रिक्वेस्ट एंड रिस्पॉन्स दे देना है। सो दैट्स इट, यहाँ पर मेरा काम हो चुका ख़त्म। Now let me save all this thing. Okay, तो मैंने ये सेव्ड कर लिया and let me go to now app config. I think हमारा एरर यहाँ से रिमूव हो चुका होगा, या यहाँ पर जो मुझे एरर मिला था ना वो रिमूव हो चुका है, ठीक है, हमारा एरर जा चुका है and our application is working fine. Let me check as well. Yeah our application is working fine. Okay, so ये वैलिडेटर क्या करेगा गाइज, यहाँ पर ना हमने जो ऐड फिल्टर बिफोर दिया, तो जब भी हम ये वाली एपीआई, जो भी हमारी एपीआई, एपीआई एंड पॉइंट से स्टार्ट होती होगी, वो सभी एपीआई को पहले ये वैलिडेट करेगा टोकन से। मीन्स ऑथोराइजेशन में हमने जो टोकन पास किया होगा वो टोकन को सबसे पहले तो ये निकालेगा। Let me go to here, सबसे पहले तो ये टोकन को निकालेगा। इसके बाद अगर टोकन नल नहीं है तब जाके ये क्या करेगा, सिक्योरिटी कॉन्टेक्स्ट होल्डर में ऑथेंटिकेशन को सेट कर देगा, ठीक है। इसके बाद वो चेक पासवर्ड वगैरह मीन्स जो हमने टोकन पास किया है वो चेक करेगा कि ये टोकन वैलिडेट है या नहीं। अगर वैलिडेट होगा तो ये डू फिल्टर नेक्स्ट कर देगा, ठीक है। अगर कोई एरर मिलता है मीन्स हमारा टोकन वैलिडेट नहीं है तो ये हमें एरर थ्रो कर देगा यहाँ से, ठीक है। Okay, now let me make J W T provider. Okay, क्योंकि यहाँ पर हम J W T पार्स बिल्डर में से क्लेम्स तो निकाल रहे हैं, ठीक है, लेकिन क्लेम्स हम सेट कहाँ पर कर रहे हैं ये आपका मन में कंफ्यूजन होगा, राइट, कि यहाँ से आप डायरेक्ट क्लेम्स निकाला यहाँ से, लेकिन ये क्लेम्स सेट कहाँ पर किया भाई? ये जो ईमेल आपने यहाँ पर की दे दी और अथॉरिटीज़ दे दी, लेकिन ये की आपने सेट कहाँ पर की? सो या इसके लिए हमें बनाना पड़ेगा J W T provider. Let me make new class for this Jwt provider. Okay, ठीक है, इसके अंदर हम सारे मेथड्स लिखेंगे और सबसे पहले तो इसको मुझे एनोटेट करना पड़ेगा सर्विस से, क्योंकि इसको हम एज ए सर्विस यूज़ करने वाले हैं Jwt provider. Okay, सो पहले मेथड होगी टोकन को जनरेट करने के लिए। So let me write it and ये रिटर्न करेगी टोकन, तो इसका जो टाइप होगा वो एब्सोल्युटली स्ट्रिंग रहेगा। एंड जनरेट टोकन, ओके, ये क्या लेगा, ऑथेंटिकेशन लेगा, auth and इसके बाद यहाँ पर string Jwt Jwt jots Jwt jots dot builder, ठीक है, इसका यूज कर, oh my god what is this, okay set issue issue date, ये जो टोकन हम जनरेट कर रहे हैं टोकन इश्यू कब हुआ है, तो इसके लिए हम न्यू डेट दे देंगे। इसके अलावा क्या सेट कर सकते हैं कि सेट एक्सपायरी, ठीक है, expiration, let me import this date Java from java dot util, set expiration, ठीक है, सो न्यू डेट, इसके अंदर new date dot get time plus eight four six one two three four five six. So guys ये टाइम ना 24 आवर के इक्वल होता है। सो ये हमारा टोकन जो है वो 24 आवर के बाद एक्सपायर हो जाएगा obviously. Okay, and now let me set claims, claim, okay. So यहाँ पर हमें की देनी है, तो जैसा कि मैंने वहाँ पर आपको बताया था ना ईमेल, ठीक है। सो यहाँ पर मैं ईमेल सेट करूँगा auth dot get name, auth dot get name, and इसके बाद sign in with, sign with key करूँगा। सो की हमारे पास नहीं है, let me make it here, actually let me copy this key from validator, ये वाली की copy Jwt provider, now इसको डॉट कॉम्पैक्ट करके यहाँ से ख़त्म करेंगे, कॉम्पैक्ट एंड कर देंगे रिटर्न हमारा Jwt. ओके, लेकिन यहाँ पर मुझे ऑथेंटिकेशन, ये मैंने कौन सा ऑथेंटिकेशन भाई यहाँ पर इंपोर्ट कर लिया है, Spring Security कोर वाला authentication.
ओके, अब भी यहाँ से मेरा एरर जा चुका है, लेकिन यहाँ पर मुझे सिग्नाइन ऐसे आएगा, sign key with key and compact. Okay, so ये हो चुका हमारा generate token method complete. Now what I'm gonna do is, uh, let me make another method. Okay, ये टोकन जनरेट का तो हो चुका। अब क्या करेंगे कि इस, आ, इस टोकन में से ईमेल क्लेम करने के लिए मैं मेथड का एक मेथड यहाँ पर राइट करूँगा, public string get email from token. ठीक है, ये जस्ट फंक्शन का नेम है या फिर आप मेथड का नेम कह सकते हैं, क्योंकि जावा में फंक्शन, हाँ, फंक्शन से ज़्यादा मेथड कहना बेहतर रहेगा। ओके, सो ये जस्ट मेथड का नेम है, आप कुछ भी दे सकते हैं। मैंने गेट ईमेल फ्रॉम टोकन दिया हुआ है एंड जो टोकन लेगा ये method token as a parameter लेंगी एंड रिटर्न करेगी ईमेल को, जिसका टाइप होगा string. Okay, now J W T equal to Jwt dot sub string, जैसे ही मैंने आपको गाइस बताया था। ठीक है, ये टोकन हमें बेरर कीवर्ड के साथ मिलेगा, तो बेरर कीवर्ड को एक्सट्रैक्ट करने के लिए मुझे यहाँ पर सब स्ट्रिंग सेवन लगाना पड़ रहा है। Okay, now let me copy this two line from here, copy and यहाँ से मुझे ईमेल मिल चुका है। Now let me return email. Okay, so यहाँ से मुझे ईमेल मिल चुका है। ऑल राइट गाइस, नाउ ये हमने यहाँ पर, uh, Jwt provider जो हमारा था वो भी कंप्लीट कर लिया है। So let me save it. अब इसके बाद हम यूज़र का मॉडल बनाएंगे एंड इसके बाद लॉगिन एंड, uh, रजिस्टर मेथड बनाएंगे। Okay, so let me make one package here. So com dot Zosh dot model, ठीक है, और इस मॉडल के अंदर सबसे पहले मैं एक क्लास बनाऊंगा and that is nothing but user, user class. Okay, so ये रहा हमारा यूजर क्लास एंड अब इसको एंटिटी बनाएंगे। ओके, एंड एंटिटी को यहाँ से इंपोर्ट करेंगे। इसके अलावा इसके अंदर कुछ फील्ड्स आएंगी जो कि मैं यहाँ पर डिफाइन करूँगा। सबसे पहले तो यूज़र आईडी आएंगी। So let me make it long, इसका टाइप। ओके, ये आईडी जो है इसका जनरेटर टाइप हम, अम, ऑटो रखेंगे। इसके लिए मैं यहाँ पर, अ, जनरेटेड वैल्यू, जनरेटेड वैल्यू एंड इसके अंदर हमें देनी पड़ेगी स्ट्रेटेजी। स्ट्रेटेजी में generated type, generated, uh, generation type and generation type is auto दे सकते हैं, आइडेंटिटी भी दे सकते हैं, ठीक है, जो कि हर टाइम यूनिक होगी। एंड, uh, इसको हमें एनोटेट करना पड़ेगा आईडी से and let me import this ID as well. Okay, इसके अलावा private string and first name और, uh, last name, sorry last name and, uh, password, ये भी स्ट्रिंग ही रहेगा, password and, uh, email, private string email and, uh, role, ठीक है, यूज़र का रोल कौन सा रहेगा, सो प्राइवेट, ये भी स्ट्रिंग ही रहेगा, हाँ, रोल, ठीक है, एंड, uh, मोबाइल नंबर दे सकते हैं, तो स्ट्रिंग मोबाइल। ओके, इसके अलावा यहाँ पर हमें एड्रेसेस भी देना है, so private list address, addresses equal to new array list, ठीक है। आ, जब भी यूज़र कुछ ऑर्डर करेगा ना तो हो सकता है कि वो, आ, मीन्स हर टाइम अलग-अलग एड्रेस डाले, ठीक है, तो वो सारे एड्रेस हम यहाँ पर स्टोर करेंगे, इसलिए हमने यहाँ पर लिस्ट ऑफ एड्रेस लिया है। Now let me import this list and so ये एड्रेस क्लास हमारे पास है नहीं, तो इसको हमें बनाना पड़ेगा। Okay, before that, before this let me define here relation between address and this user. Okay, तो इसका जो रिलेशन है वो वन टू मैनी रहेगा, क्योंकि वन यूज़र का मैनी एड्रेस हो सकता है, ठीक है, लेकिन, अ, एक एड्रेस का एक ही यूज़र रहेगा, सो इसलिए यहाँ पर one to many, one to many, ठीक है, वन यूज़र के पास मल्टीपल एड्रेस हो सकते हैं, इसलिए one to many mapped by equal to यहाँ पर यूज़र एंड यहाँ पर cascade, cascade equal to cascade type all दे देंगे, कैस्केड Okay, cascade type मैंने ऑल क्यों दिया हुआ है, क्योंकि जब भी हम आ, किसी यूज़र को डिलीट करेंगे ना तो इसके अंदर सारे जितने भी एड्रेस होंगे वो एड्रेस भी डिलीट हो जाएंगे, ठीक है। सो या इसलिए मैंने यहाँ पर ये दिया हुआ। Now let me import this one to many and yeah that's it. Okay, so guys address class को बनाने से पहले let me define some more fields जो कि यूज़र की है, वो मैं सभी कंप्लीट कर लेता हूँ, इसके बाद हम इसको डिफाइन करते हैं, ठीक है। ओके, नाउ प्राइवेट, यहाँ पर list of payment information, payment information, ठीक है, पेमेंट इंफॉर्मेशन। सो इसकी भी अलग क्लास बनाएंगे, new array list. Alright, array list, हम्म, ठीक है। ये सिंटैक्स एरर है क्या? या ओके, अब let me define the relation between here. तो ये पेमेंट इंफॉर्मेशन जो है वो एंटिटी नहीं रहेगी, इसलिए हम क्या करेंगे, यहाँ पर एम्बेडेड दे देंगे, embedded. Okay, and element collection, ताकि इसका भी अलग टेबल बन जाए, and collection table, collection table, ठीक है। कलेक्शन टेबल एंटी मीन्स जो एनोटेशन है इसका यूज़ करके हम टेबल में जितनी भी फील्ड्स है और रोज है उसका नेम यहाँ से चेंज कर सकते हैं। सो let me first, ये जो टेबल है इसका नेम यहाँ से मैं चेंज कर सकता हूँ। सो यहाँ पर मैं दे दूंगा payment information and join columns, ठीक है, जॉइन कॉलम्स, जॉइन कॉलम, एंड यहाँ पर मैं नेम दे सकता हूँ यूज़र आईडी। कॉलम का नेम क्या रहेगा, यूज़र आईडी रहेगा। Okay, now let me import this embedded as well. Okay, payment information के अलावा हमारे पास रिव्यू है एंड रेटिंग, दो चीज़ और है। So let me write this as well, private. ये भी यूज़र क्योंकि मल्टीपल प्रोडक्ट को रिव्यू एंड रेटिंग दे सकता है, ठीक है, तो ये भी लिस्ट रहेगा, list of rating and ratings equal to new array list, all right. And इसका भी हम यहाँ पर रिलेशन डिफाइन कर देंगे। सो, इसका जो रिलेशन है वो भी वन टू मैनी रहेगा क्योंकि one user can, uh, rate multiple products, so one to many. Okay, and mapped by कर देंगे ताकि ये अलग टेबल ना बनाए, यहीं से मैप कर ले जो रेटिंग की एंटिटी हो वो। कैस्केड टाइप जो है यहाँ पर cascade, uh, one to many, let me import this one to many. Okay, and cascade में कैस्केड टाइप ऑल दे दूंगा, ठीक है, अपडेट हो तो सभी अपडेट हो जाए वगैरह वगैरह। मैप्ड बाय यहाँ पर एक ही आएगा, mapped, sorry, okay like this. हाँ, सो दैट्स इट। एंड, uh, ये जो रिव्यू है इसको जेसन इग्नोर कर देंगे, ठीक है, क्योंकि इसके अंदर यूज़र की एंटिटी आएगी मीन्स, तो ये फिर ना आ, क्या करेगा कि नेस्टेड प्रॉब्लम क्रिएट कर सकता है, इसलिए हम यहाँ पर जेसन इग्नोर दे देंगे। Okay, and private list, okay, अब ये रिव्यू के लिए है, so review reviews equal to new array list, ठीक है। एंड यहाँ पर भी at the rate, uh, JSON ignore कर देंगे एंड इसका रिलेशन डिफाइन करेंगे one to many. Alright, map by user, और let me copy this line and paste it over here. Okay, and इसके बाद private local date time created at, okay, ये यूजर कब क्रिएट हुआ है इसलिए created at. And now let me import this local time. Okay, and, uh, एम्प्टी कंस्ट्रक्टर डिफाइन कर देते हैं यूज़र का, ठीक है। इसके बाद गेटर सेटर करेंगे, लेकिन इससे पहले क्या करते हैं, rating, payment information, review and address के लिए क्लास बना देते हैं। So let me hover here and यहाँ पर मुझे मिल जाएगी एक क्रिएट क्लास करके कुछ सजेशन मिलना चाहिए, create class address, okay and finish. या सो मैंने एड्रेस क्लास जो है वो यहाँ पर क्रिएट कर लिया है। अब इसको इम्प्लीमेंट करेंगे। सो ये तो हमारा एंटिटी होने वाला है, ठीक है। So let me entity annotate with at the rate entity and, uh, yeah अब इसके बाद आईडी वगैरह हम दे सकते हैं। So let me copy all this, uh, fields from my previous project ताकि हम अपना टाइम बचा सके, ठीक है। क्योंकि यूज़र में गाइज मैंने आपको बताया ही है, ये वाले सारे फील्ड्स हम ऐसे मीन्स, uh, ऐसे डिफाइंड करनी है, तो इसमें फिर से रिपीट करने का कोई फ़ायदा नहीं है, मीन्स, uh, बेनिफिट नहीं है, कोई यूजेस नहीं है। So let me copy all the from, uh, model Java model address, okay, यहाँ से मैं कॉपी करूँगा एंड, uh, इस एड्रेस में यहाँ पर पेस्ट कर दूँगा। Let me remove this. Okay, अब मैं आपको एक्सप्लेन भी कर देता हूँ। यहाँ पर ये आईडी थी जो कि हमने यूज़र में भी लगाई थी, तो इस एंड ये कुछ कॉलम्स है, फर्स्ट नेम वगैरह। एंड ये जो यहाँ पर मैंने एट द रेट कॉलम लगाया ना, इसका मतलब कि जब हम डेटाबेस में टेबल क्रिएट करेंगे तो इस कॉलम का नेम क्या होना चाहिए, तो इस कॉलम का नेम कुछ ऐसा रहेगा डेटाबेस में, ठीक है। तो इसलिए मैंने एट द रेट कॉलम का यूज़ किया है, सभी में सेम ही है यहाँ पर, ठीक है। लास्ट नेम, स्ट्रीट एड्रेस है, सिटी है, स्टेट, जिप कोड एंड यहाँ पर यूज़र, ये मोस्ट इंपॉर्टेंट है। तो अब इसका relation guys, address and user का रिलेशन कैसे रहेगा? वैसे यूज़र एंड एड्रेस का रिलेशन जो है वो वन टू मैनी रहेगा, क्योंकि वन यूज़र के पास मल्टीपल एड्रेस होते हैं, इसलिए वन टू मैनी। लेकिन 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 अब एड्रेस एंड यूज़र का रिलेशन कैसे रहेगा, क्योंकि वन एड्रेस के पास केवल वन ही यूज़र होगा, ठीक है। तो इसलिए यहाँ पर मेनी टू वन, क्योंकि बहुत सारे लाइक पहले मान लो मेरे पास फाइव एड्रेस है, तो हो सकता है वो फाइव एड्रेस का जो यूज़र है वो सेम यूज़र है, ठीक है। तो इसलिए मेनी टू वन, क्योंकि एक यूज़र के पास मेनी मेनी एड्रेस हो सकते हैं, इसलिए यहाँ पर many to one and join column मैंने नेम यूज़र आईडी दिया हुआ है, जैसा इग्नोर कर दिया है यहाँ पर यूज़र को इसमें, एंड ये मोबाइल, ठीक है। सो yeah guys, that's it for this field. And now let me create here a empty constructor address एंड इसके साथ मैं गेटर सेटर मेथड भी जनरेट कर लूँगा। So let me click on source, generate getter setter methods, and, uh, इसके बाद यहाँ पर मैं one more, uh, constructor with field generate कर सकता हूँ, ठीक है। सो कंस्ट्रक्टर विथ फील्ड्स, या ये हो चुका। नाउ इसके बाद मैं जाऊँगा यूज़र में फिर से, अभी इस एड्रेस को कर देता हूँ क्लोज, इसको भी कर देता हूँ क्लोज, सेव्ड कर लेते हैं, ठीक है। अब हमारा एड्रेस तो हो चुका कंप्लीट। अब पेमेंट इन्फॉर्मेशन के लिए एक अलग क्लास बना दे, तो क्रिएट क्लास यहाँ पर जो है ना, एंड फिनिश। सो ये हमारी क्लास हो चुकी ख़त्म। अब पेमेंट इंफॉर्मेशन, ठीक है, ये हमारी इंटिटी नहीं है, तो यहाँ पर मुझे केवल कुछ फील्ड्स देनी है, जो कि वो फील्ड्स जो है मैं यहाँ, मैं यहाँ से कॉपी कर लूँगा। Let me copy this five fields, copy and paste. Okay, so इसमें भी मैंने कॉलम दे के इस कॉलम का नेम चेंज कर सकते हैं आप, जैसा मैंने बताया था डेटाबेस में आपने जो भी नेम रखना है कॉलम्स का वो नेम आप यहाँ पर दे सकते हैं। सो कार्ड होल्डर नेम है, कार्ड नंबर है, एक्सपायरेशन डेट है, सीवीवी वगैरह मैंने यहाँ पर दिया हुआ है पेमेंट इन्फॉर्मेशन में। लेकिन आई थिंक मुझे ओके, ठीक है। इसके बाद now let me close this and पहले सेव कर लेता हूँ and close this as well. Rating, okay, rating की क्लास में बना लेता हूँ अब। सो ये भी एंटिटी रहेगी, let me annotate with at the rate entity. Okay, अब रेटिंग्स में जितने भी फील्ड्स है वो भी मैं यहाँ से let me copy from ratings. Okay, and ये सभी फील्ड्स मैं यहाँ पर पेस्ट कर दूंगा। ओके, सो यहाँ पर गाइज अब पहले तो आईडी आ जाएगी, इसके बाद इसमें यूज़र। सो यहाँ पर भी ये जो यूज़र एंड रेटिंग का रिलेशन है वो मेनी टू वन रहेगा गाइस, ठीक है, क्योंकि वन यूज़र के पास means one user can rate multiple products, means multiple product को रेट कर सकता है वन यूज़र, ठीक है। लेकिन जो रेटिंग होती है उसमें केवल एक ही यूज़र होगा, ठीक है, समझ गए आप, क्योंकि एक रेटिंग के अंदर दो यूज़र नहीं हो सकते, या एक रेटिंग के अंदर एक यूज़र होगा। वैसे इस तरह मल्टीपल यूज़र, मल्टीपल रेटिंग के साथ सेम यूज़र हो सकता है, इसलिए मैनी टू वन। एंड यहाँ पर फेच, फेच टाइप हमने लेजी लगाया हुआ है एंड, uh, इसको रिमूव कर सकते हैं, वैसे इसकी ज़रूरत नहीं है। Join column, so user ID and nullable false, ठीक है, यूज़र तो होना ही चाहिए। एंड इसके अलावा ये जो रेटिंग है तो किस प्रोडक्ट को रेट कर रहा है, ठीक है, तो यहाँ पर प्रोडक्ट की एंटिटी भी आएगी, सो इसको भी इम्प्लीमेंट करेंगे, ठीक है। ये लेजी जो है इसको मैं हटाता हूँ एंड ये भी नल नहीं होना चाहिए। इसके अलावा यहाँ पर रेटिंग ये डबल रहेगी, लाइक 4.5, 3.5, आप जो चाहे वो दे सकते हैं, आपकी मर्जी है, ठीक है। एंड, uh, या इसके अलावा now let me create this product class. So create product class. अब ये जो प्रोडक्ट क्लास है वो भी एंटिटी रहेगा, so at the rate entity. Okay, now let me copy all the fields from product, copy and यहाँ पर मैं कर दूंगा paste. Let me close this app config Jwt validator Jwt constant pom.xml, save कर लेते हैं। प्रोवाइडर को भी क्लोज करते हैं, ठीक है। एंड ये हमारा प्रोडक्ट है, यहाँ पर मैं करता हूँ इंपोर्ट। ओके, सो सबसे पहले तो आईडी है, इसके बाद टाइटल, इसका नेम चेंज किया हुआ है। वैसे अगर नेम सेम है तो आप इसको हटा सकते हैं, ठीक है। Let me remove this. या आप अगर यहाँ पर एट the rate column नहीं देते तो आपने जो भी यहाँ पर नेम दिया हुआ है ना, वो नेम से डेटाबेस में कॉलम क्रिएट हो जाएगी। ओके, प्राइस में भी सेम है तो ज़रूरत नहीं है, एंड यहाँ पर रहने देते हैं। सो प्राइस, इसके बाद डिस्काउंटेड प्राइस है, डिस्काउंट परसेंट है, क्वांटिटी, ब्रांड, कलर, ये सब फील्ड्स हमने दी हुई है। एंड साइज़, ठीक है, ये साइज़ जो है वो इम्पोर्टेंट है। यहाँ पर एम्बेडेड एलिमेंट कलेक्शन हमने दिया हुआ। सो let me size के लिए हमें क्लास क्रिएट करना पड़ेगा, वो बाद में करेंगे, ठीक है। इसके बाद image URL and rating, ठीक है, इस प्रोडक्ट की कितनी रेटिंग है वो हमने यहाँ पर दी हुई है। सो, यहाँ पर मुझे किसी एक में जेसन इग्नर देना पड़ेगा, क्योंकि यहाँ पर रेटिंग है तो इसमें प्रोडक्ट आएगा एंड प्रोडक्ट में रेटिंग आएगी, तो दोनों नेस्टेड प्रॉब्लम क्रिएट कर सकते हैं। Let me close this one. Okay, and ये जो प्रोडक्ट है इसको मैं यहाँ पर जेसन इग्नर दे दूंगा।
या फिर आ, लेकिन रेटिंग को तो हम ओके, लेकिन इसके अंदर प्रोडक्ट आ सकता है, राइट? हम्म, ठीक है, या let it be. And one to many ये रिव्यू, सो रिव्यू तो हमने बनाया हुआ है ना, ये मुझे एरर क्यों दे रहा है? Let me remove all this thing. Okay, review अभी नहीं बनाया है, सो बना लेंगे इसको भी। एंड uh, इसके अलावा रिव्यू जो है वो वन टू मैनी रहेगा क्योंकि वन प्रोडक्ट का मल्टीपल रिव्यू हो सकते हैं इसलिए। And category, category one many to one रहेगी, ठीक है, क्योंकि मेनी कैटेगरीज में सेम प्रोडक्ट हो सकता है। लाइक um, मान लो हमारे पास मेन का कुर्तास है तो इसमें मल्टी, वो एक कैटेगरी में मेन का कुर्तास, मेन कुर्तास कैटेगरी में मल्टीपल प्रोडक्ट्स हो सकते हैं, इसलिए मैनी टू वन रखा है हमने, ठीक है। यहाँ पर ज्वाइन कॉलम किया हुआ है and category. So now let me first create this size class. Okay, I will go to here, create class size. Okay, so ये एंटिटी नहीं है क्योंकि यहाँ पर हमने इसको एम्बेडेड किया हुआ है, साइज की हमें एंटिटी बनाने की ज़रूरत नहीं है, तो इसमें कुछ फील्ड्स की केवल ज़रूरत है। So let me copy this fields from here, where is the size, and okay, size में केवल टू थिंग्स है। ओके, साइज में केवल टू थिंग्स है, नेम्स एंड क्वांटिटी। साइज का नेम क्या है, मीन्स एम एल वगैरह, एंड इस साइज की कितनी क्वांटिटी है वही। So now let me create getter setter for this, generate getter setter for this. Okay, and empty constructor यहाँ पर बना सकते हैं। ओके, तो ये साइज का मसला कंप्लीट हो चुका है। And now let's create this review. So review के लिए यहाँ पर मैं क्लास बनाऊंगा एंड रिव्यू जो है वो एंटिटी रहेगी क्योंकि इसका यूज़ यूज़र में भी हो रहा है। सो एंटिटी, Let me go to product again. Okay, यहाँ पर मैं बाय प्रोडक्ट दिया हुआ है, नो वरीज, ठीक है। Let's create now review. So review, review की सारी जो फील्ड्स है, let me copy from here. इसके बाद आपको एक्सप्लेन कर देता हूँ, ठीक है, कंट्रोल we. सो सबसे पहले तो आईडी आ जाएगी, इसके बाद रिव्यू जो लिखना है हमें, नाइस प्रोडक्ट वगैरह जो भी आप चाहे लिख सकते हैं। इसके बाद प्रोडक्ट, ठीक है। सो प्रोडक्ट को मैंने यहाँ पर जेसन इग्नर दिया हुआ है, ये जेसन इग्नर देना ज़रूरी है इसमें, अदरवाइज़ ये नेस्टेड प्रॉब्लम क्रिएट कर सकता है। So many to one and column, join column दिया हुआ है, प्रोडक्ट आईडी वगैरह वगैरह, एंड यूज़र दिया हुआ है, ठीक है। मीन्स किस यूज़र ने ये रिव्यू रेट किया है या फिर रिव्यू किया है वो, या मैनी टू वन, यहाँ पर भी हमने मैनी टू वन दिया हो क्योंकि one user can multiple review, ठीक है, मल्टीपल रिव्यू दे सकता है वन यूज़र, इसलिए, एंड लोकल डेट टाइम, ठीक है। uh, इसके अलावा let me generate getter setter method for this. So source generate getter setter methods, और कंस्ट्रक्टर विद फील्ड को भी हम जनरेट कर सकते हैं यहाँ पर। So let me go to here, source generate constructor using fields, and एक एम्प्टी कंस्ट्रक्टर भी डाल देंगे। सो रिव्यू एंट्री एम्प्टी कंस्ट्रक्टर भी यहाँ पर डिफाइन कर देंगे। ओके, सो हमारा रिव्यू भी ख़त्म हो चुका। Now let me go to product. इसके बाद कैटेगरी बचती है। So let me create class for the category. Okay, so category में हमने one sorry many to one दिया हुआ, so it will be also entity. Let me make it entity, entity, and now let me copy things from category. Copy and I will paste it over here. Okay, ID दी हुई है, फिर इसका नेम, सो मैक्स कैटेगरी जो है, कैटेगरी का कैरेक्टर वो 50 होना चाहिए, ठीक है। इसकी लेंथ जो है वो मैक्स 50 होनी चाहिए। एंड uh, इसके अलावा इसकी यहाँ पर हमने पेरेंट कैटेगरी दी हुई है, ठीक है।
या and parent category one to many, क्योंकि एक, अ, जो मीन्स जो चाइल्ड चाइल्ड कैटेगरी है, child category, okay <laughs> child category, हाँ चाइल्ड कैटेगरी है, इसके अंदर सेम पेरेंट कैटेगरी आ सकती है, पेरेंट कैटेगरी, पेरेंट कैटेगरी आ सकती है, मीन्स वन पेरेंट कैटेगरी के मल्टीपल चाइल्ड कैटेगरी हो सकती है, ठीक है, simple. Now let me create empty constructor. इसके बाद let me create getter setter method for this, and now let me create uh, constructor using fields. Okay, now let me go to products. Okay, तो ये इसके साथ हमारी सभी फील्ड्स यहाँ पर ख़त्म हो गई। Now let me create empty constructor for product as well. Okay, and uh, इसके बाद मैं प्रोडक्ट कैटेगरी क्रिएट कर सकता हूँ, sorry empty constructor, sorry constructor with field product के लिए। ओके, इसके बाद मैं गेटर सेटर मेथड जनरेट कर सकता हूँ। So let me do this as well. हाँ, राइट क्लिक करके सोर्स में जाके getter setter methods for all. Okay, इसके साथ हमारा प्रोडक्ट हुआ यहाँ पर कंप्लीट। सेव्ड कर लेते हैं, ठीक है, सबको एक ही बार में सेव कर लेता हूँ। प्रोसीड, साइज को मैं कर दूंगा क्लोज। अच्छा, रिव्यू में कुछ दिक्कत है, what is this, let me check. ये दोनों चीज़, let me remove this and review को करते हैं सेव्ड। ओके, इसका एरर जा चुका। कैटेगरी में भी यहाँ से मुझे कुछ डिलीट uh, करना पड़ेगा एंड इसको करते हैं सेव्ड। इसका एरर भी जा चुका। रेटिंग में भी इन दोनों को करते हैं remove, control S, category close, category review, review, and finally we are here in user model. Okay, so user का ये भी हमने रिव्यू भी कंप्लीट कर दिया, ठीक है। Now let me create गेटर सेटर मेथड्स, लेकिन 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 ओके, अब करता हूँ getter setter methods generate. So source generate all the getter setter methods. Okay, इसके अलावा let me create constructor with fields. Okay, that's it. All right guys, so हमारी यूट्यूब में address, category, payment information, product, rating, review, size and user के लिए हमने मॉडल बना लिए हैं। अब क्या करेंगे कि यूज़र के लिए सर्विस एंड रिपोजिटरी बनाएंगे। So let me create one more package that is for service, com dot Zosh dot service. Okay, now let me write here user service. So class user service. Okay, and inside here I have to write all the service for users. इसके बाद इसका implementation भी हम लिखेंगे, लेकिन सबसे पहले let me write, uh, services for user. Okay, so public user find user by ID. Okay, long user ID throws user exception and public, ये भी user return करेगा। मेथड का नेम होगा find user profile by Jwt, find user profile by Jwt, string Jwt. Okay, throws user exception, find user profile by Jwt, the user exception. Okay, तो गाइज ये ना हमारी सर्विस होने वाली है, तो इसको हम इंटरफेस बनाना पड़ेगा। इंटरफेस, ठीक है, क्लास में बॉडी होती है। हाँ, इंटरफेस में आई हम रखेंगे capital, I think no interface, हाँ। Okay, now let me import this user from model and user exception. So user exception class हमारे पास नहीं है, let me create it. इसके लिए I will create one more package and that is nothing but exception. Okay, exception and finish.
So here user exception, and from here I will take message as a string, means जो भी एरर आएगा वो मैं यहाँ पर पास कर दूंगा, super message, that's it. ये हो चुका हमारा user exception. Okay, so I think user service में यहाँ पर मैंने यूज़र क्रिएट वगैरह जो है ना वो हम वहीं पे रखेंगे, आ, जो कंट्रोलर बना रहे हैं वहीं, वहीं पे, ठीक है। और we can make here also, but, uh, yeah let it be. Now let me create, uh, user service, uh, but now let me create a user repository for this. So new and, uh, ये भी इंटरफेस रहेगा। Okay, first let me create one package, new package com dot josh dot, uh, package का नेम रहेगा रिपोजिटरी, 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 ठीक है। एंड इसके अंदर I have to make one class and that is, uh, new class. So user repository, ठीक है, रिपोजिटरी, यूजर रिपोजिटरी। एक्चुअली ये क्लास नहीं, इंटरफेस रहेगा, इंटरफेस, uh, इंटरफेस, या and it will extends, uh, JPA repository guys, JPA repository, ठीक है। एंड यहाँ पर मुझे, uh, क्लास नेम देना है, किस क्लास के लिए ये रिपोजिटरी बना रहा हूँ, तो मैं यूज़र के लिए बना रहा हूँ। एंड, uh, यूज़र में जो आईडी फील्ड है इसका टाइप यहाँ पर मुझे देना है, तो इसका टाइप मैंने लॉन्ग रखा हुआ है, ठीक है। आपको पता नहीं है तो मैं यहाँ पर दिखा देता हूँ कि यूज़र में जो आईडी टाइप है, सॉरी आईडी है, इसका टाइप लॉन्ग है, सो ये टाइप मुझे यहाँ पर देना होगा। ओके, सो ये हो चुकी है हमारी यूज़र, uh, रिपोजिटरी। नाउ, uh, यहाँ पर वन मोर मेथड में इम्प्लीमेंट करूँगा and that is nothing but public Okay, so guys ये यूज़र रिपोजिटरी है ना, इसके अंदर हमें बाय डिफ़ॉल्ट सम मेथड्स मिलते हैं, like, uh, we can get user by ID और also we can get all the users and we can delete user by ID and, uh, या यूज़र को क्रिएट करने के लिए मीन्स यूज़र को सेव्ड करने के लिए मेथड मिलती है। लेकिन अगर मुझे यूज़र को फाइंड करना है बाय ईमेल तो मुझे यहाँ पर खुद का इम्प्लीमेंटेशन लिखना पड़ेगा। सो पब्लिक, इसके बाद what it will return, so it will return, uh, user. Okay, and इस मेथड का नेम, जो नेमिंग कन्वेंशन है वो बहुत इंपॉर्टेंट है। लाइक like, आपको कोई भी यूज़र फाइंड करना है जिसकी फील्ड आपके यूज़र मॉडल में मौजूद है, तो मुझे क्या लिखना है यहाँ पर, फाइंड बाय एंड उस फील्ड का नेम लिखना है, ठीक है। एंड गाइस ये नेमिंग कन्वेंशन कैमल केस होना ज़रूर है। First letter, uh, first letter will be small, इसके बाद ये कैपिटल आएगा एंड देन ये स्मॉल एंड ये कैपिटल, मीन्स जो नया वर्ड स्टार्ट होगा वो कैपिटल से स्टार्ट होगा, ठीक है। एंड यहाँ पर string email and that's it, ठीक है, user find by email. Okay, so ये काम हुआ हमारा ख़त्म। Now let me go to where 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 controller. Okay, so now we have to make one package for controller, com.josh.controller. Okay, so inside this controller I will write auth controller. Auth controller, user controller और सभी controller इसके अंदर आएंगे। So auth, let me first write auth controller. Okay, now जितने भी कंट्रोलर हम बनाएंगे इसको हमें रेस्ट कंट्रोलर से एनोटेट करना पड़ेगा। रेस्ट कंट्रोलर, अब रेस्ट कंट्रोलर किस लिए, क्योंकि इस एपीआई एंड का, एपीआई एंड पॉइंट का यूज़ करके हम इसको एक्सेस करेंगे फ्रंट एंड में, इसलिए। सो रेस्ट कंट्रोलर एंड, uh, इसका हम यहाँ पर रिक्वेस्ट मैपिंग करके वन कॉमन एंड पॉइंट दे सकते हैं, वो है ऑथ, ठीक है। तो इसके अंदर जितनी भी मेथड्स लिखेंगे लाइक रजिस्टर और साइन अप और साइन इन के लिए, वो सभी मेथड का एंड पॉइंट ऑथ से स्टार्ट होगा। इसके बाद इसके अंदर हमने जो भी एंड पॉइंट दिया होगा वो लेगा, ठीक है। तो ये बात है। एंड, uh, या now okay guys, let me take, uh, let me take some water.
Okay, so guys ये मैंने ऑथ कंट्रोलर तो यहाँ पर बना दिया है, ठीक है, लेकिन ऑथ कंट्रोलर को बनाने से पहले मुझे वन मोर थिंग की ज़रूरत पड़ेगी, and that is, uh, nothing but user service implementation, means custom user service implementation, ठीक है। So let me write one class here, पहले इसको फिनिश करते हैं, इसके बाद ये यूज़र कंट्रोलर को कंप्लीट करेंगे। So here custom user service implementation, और गाइस ये इम्प्लीमेंटेशन की हमें ज़रूरत क्यों पड़ी, तो जैसा कि अभी मैं हमारा एप्लीकेशन एक्सेस करने की ट्राई कर रहा हूँ, हमारी ये जो एपीआई है वो एक्सेस करने की ट्राई कर रहा हूँ, तो ये मुझे डायरेक्ट लॉगिन पे रीडायरेक्ट करता था, ठीक है। पहले जैसे मैंने कॉन्फ़िगरेशन नहीं लिखी थी ना, इससे पहले वो मुझे लाइक एपीआई, ठीक है, अ, हमने एपीआई के अलावा सारे एंड पॉइंट्स जो है वो परमिट ऑल किया है। Like let me let me let me let me API, ठीक है। एपीआई के बाद जितने भी एंड पॉइंट है वो हमने सिक्योर किए हैं। तो जैसे मैं एपीआई को हिट करूँगा ना, ये will redirect me to the login page. Okay, so ये मुझे लॉगिन पेज पे रिडायरेक्ट कर दे रहा है, ठीक है। ये Spring Security का बाय डिफ़ॉल्ट इम्प्लीमेंटेशन है, लेकिन मुझे ये इम्प्लीमेंटेशन नहीं चाहिए, मुझे ना खुद का इम्प्लीमेंटेशन चाहिए। यहाँ पर मुझे रूट या फिर यूज़र लिखना होता है, एंड यहाँ पर जो पासवर्ड है वो मुझे कौन सा पासवर्ड देना होता है, यहाँ पर जो पासवर्ड जनरेट हुआ है, ठीक है, Spring Security का बाय डिफ़ॉल्ट पासवर्ड जनरेट हुआ है, ये पासवर्ड दे के मुझे यहाँ पर, आ, काम करना होता है, मीन्स, आ, ऑथेंटिकेट करना होता है। लेकिन मुझे ये बाय डिफ़ॉल्ट ऑथेंटिकेशन नहीं चाहिए। मुझे कौन सा ऑथेंटिकेशन चाहिए कि जब यूज़र लॉगिन करे ना तो यूज़र खुद का ईमेल डालेगा, ठीक है, वो यूज़र तो डालेगा नहीं, यूज़र खुद का ईमेल डालेगा। इसके बाद उसने खुद का जो पासवर्ड दिया होगा रजिस्टर करते टाइम, वो खुद का पासवर्ड देगा, वो इम्प्लीमेंटेशन मुझे चाहिए। मुझे ये, अ, Spring Security का जो बाय डिफ़ॉल्ट पासवर्ड जनरेट होके आ रहा है वो पासवर्ड नहीं चाहिए, ठीक है। तो इसको ओवरराइड करने के लिए मुझे कस्टम यूज़र सर्विस को इम्प्लीमेंटेशन करना पड़ेगा। मुझे ये Spring Security का जो बाय डिफ़ॉल्ट इम्प्लीमेंटेशन है वो नहीं चाहिए। या so let's implement this. Wait, custom user detail, Okay, तो सबसे पहले तो ये हमारी सर्विस रहेगी, इसलिए मुझे इसको सर्विस एनोटेशन से एनोटेट करना पड़ेगा एंड इसको हम इम्प्लीमेंट करेंगे। Implements user detail service, user detail service, ये वाले Spring Security का। Okay, and now it will ask us to add unimplemented method. So what we will do, we will add unimplemented method here and इसके बाद इसको इम्प्लीमेंट करना स्टार्ट कर सकते हैं अब यहाँ से, ठीक है। एंड नाउ यहाँ पर मुझे यूज़र रिपोजिटरी की ज़रूरत पड़ेगी, so let me write user repository. So इसके पहले private user repository, let me import this and user repository. So या ये यूज़र रिपोजिटरी का इंस्टेंस मैंने बना दिया है, इसका हम यूज़ करेंगे एंड इसको ऑटो वायर्ड कर सकते हैं या फिर कस्टम, ओके कस हम्म कंस्ट्रक्टर के अंदर यहाँ पर हम लिख सकते हैं प्राइवेट एंड यहाँ पर let me copy this thing, actually not private, okay, and this dot user repository equal to user repository दे सकते हैं। ऑलराइट, सो इसका इंटेंस यहाँ पर कंप्लीट हो चुका है। Now from here I can start writing my methods. Okay, so सबसे पहले तो मैं यूज़र निकालूंगा, user equal to user and user repository, ठीक है। ईमेल का यूज़ करके निकालूंगा। थोड़ी देर पहले हमने मेथड लिखी ना, find by email, find by email, ठीक है। एंड यहाँ पर मैंने दे दिया यूज़र नेम एंड यहाँ से मुझे मिल जाएगा user. And now let me import this user. Okay, ये इंपोर्ट भी हो चुका। If user equal to equal to null, ठीक है, अगर यूज़र नल आता है तो मुझे एक्सेप्शन थ्रो करना है, throw new user name not found exception, User name not found exception, ठीक है। एंड यहाँ पर मैं लिख दूंगा user not found with email, क्योंकि यहाँ पर जो हमने ईमेल दी होगी उस ईमेल से ये मुझे कोई यूज़र मिला नहीं है, इसका मतलब ये हुआ। Okay, and, uh, list, let me import it, granted authority, authorities equal to new array lists, and, uh, यहाँ से मैं अब रिटर्न कर दूंगा, ठीक है। So return new user, new user return करूंगा, ठीक है। लेकिन यहाँ पर कौन सा यूज़र आएगा, मैंने जो मॉडल में यूज़र बनाया है वो यूज़र यहाँ पर नहीं आएगा, यहाँ पर यूज़र आएगा Spring Security का, ये वाला यूज़र आएगा, ये Spring Security वाला यूज़र, ठीक है, user details. So let me import this user here, and इसके अंदर मुझे user dot get email, user dot get password देना है। थर्ड थिंग मुझे जो देनी है वो अथॉरिटीज़, ठीक है। यहाँ पर मैंने एम्प्टी अथॉरिटीज़ का सेट क्रिएट किया है, वो अथॉरिटी मैंने यहाँ पर दे दी है। ओके, सो ये हो चुका हमारा काम यहाँ पर ख़त्म। एंड इसको मैंने एट the rate service से भी एनोटेट किया हुआ है गाइस। सो जैसे मैं इसको सेव्ड करके रन करूँगा ना, तो अब मुझे बाय डिफ़ॉल्ट जो Spring Security का पासवर्ड जनरेट होके मिलता था वो नहीं मिलेगा इस टाइम, ठीक है। देख सकते हैं यहाँ पर अब बाय डिफ़ॉल्ट जो Spring Security का पासवर्ड जनरेट होता था वो अब नहीं मिलेगा। अब वो हमारा कस्टम पासवर्ड जो भी यूज़र डालेगा वो पासवर्ड यूज़ करेगा ऑथेंटिकेट करने के लिए, ठीक है। Now let me go to auth controller and यहाँ पर अब मैं स्टार्ट करूँगा हमारी पहले तो sign up method. Okay, so public response entity, response entity and auth response, auth response, ठीक है। सो ऑथ रिस्पॉन्स, uh, एब्सोल्युटली हमारे पास नहीं है, तो हमें इसको क्रिएट करना पड़ेगा। क्रिएट यूज़र हैंडलर, ठीक है। कौन सी चीज़ लेगा ये, रिक्वेस्ट बॉडी लेगा, Okay, request body में से हमारे पास डेटा आएगा यूज़र, यूज़र एंड थ्रो कर देगा user exception. Let me import this user. ये यूज़र अब हमारा खुद का यूज़र आएगा जो हमने यूज़र मॉडल में लिखा हुआ है, थ्रोज आएगा यहाँ पर। And let me import this user exception as well. All right, and यहाँ पर हमें कुछ चीज़ें चाहिए like, uh, first name, last name, email and password हम निकालेंगे रिक्वेस्ट बॉडी में से। So string email equal to user dot get email, इसके बाद string password equal to user dot get password, sorry user dot get password and string first name equal to user dot get first name and string last name भी देना पड़ेगा, last name user dot get last name. All right, ठीक है। नाउ सबसे पहले तो हम चेक करेंगे कि यहाँ पर जो ईमेल प्रोवाइड किया गया है उस ईमेल से कहीं ऑलरेडी यूजर एग्जिस्ट तो नहीं है। Okay, so let's, uh, check this, is email exist, exist equal to user repository. Uh, user repository का यहाँ पर मुझे इंस्टेंस बनाना पड़ेगा, ठीक है। So let me private user repository and user repository. Let me copy these two things and, uh, auth controller, I will paste this over here. This dot user repository equal to user repository. Okay, and, uh, user repository dot find by email, and यहाँ पर मुझे देना है email. Okay, is email exist, user repository dot find by email.
हम्म, अब चेक करेंगे कि if email is already exist, like is email exist not equal to null, ठीक है, ये नल नहीं है तो मुझे क्या करना है, यहाँ पर एक्सेप्शन थ्रो करना है। थ्रो न्यू यूजर एक्सेप्शन ही थ्रो कर दूंगा एंड यहाँ पर दे दूंगा कि email is already used with another account, that's it. Okay, इसके बाद अगर इस ईमेल ऑलरेडी एग्जिस्ट नहीं है तो मैं नया यूज़र क्रिएट कर लूँगा and user created user equal to new user created user dot, uh, set email created user dot set, uh, password दे set, uh, password, password में पासवर्ड आएगा user dot get password password. Okay, इसके बाद, uh, क्रिएटेड यूजर, हाँ, ईमेल सेट कर दिया, पासवर्ड सेट कर दिया, फर्स्ट नेम सेट कर देंगे, first name, first name and last name. Okay, now created user dot set, uh, last name. Okay, so ये लास्ट नेम आ चुका। ओके, अब इस यूज़र को सेव्ड कर लेंगे, uh, रिपोजिटरी की मदद से। So now user saved user equal to user repository dot save and यहाँ पर मुझे यूज़र दे देना है, created user, created user. Okay, so यहाँ से मुझे सेव्ड यूज़र मिल जाएगा।
अब मुझे क्या करना है कि ऑथेंटिकेशन, ऑथेंटिकेशन, ऑथेंटिकेशन बनाना है इसका। So let me make it authentication, authentication equal to new user name password authentication, new user name password, user name password authentication token, ये वाला, ठीक है। यहाँ पर मुझे ईमेल एंड पासवर्ड दे देना है। ओके, अब ये जो ऑथेंटिकेशन है, लेट मी ऑथेंटिकेशन कहाँ गया? ओके, मैंने इंपोर्ट नहीं किया। Let me import this authentication from Spring Security. Okay, and security context holder में इसको मैं सेट कर दूंगा। So security context holder dot get context dot set authentication and authentication. Okay, so ये हमारा ऑथेंटिकेशन सेट हो चुका है यहाँ पर। अब मुझे टोकन जनरेट करना है, तो token equal to Jwt token provider का मुझे इंस्टेंस चाहिए यहाँ पर। So let me write here private Jwt provider. Okay, यहाँ पर स्पेल मिस्टेक हो चुकी है, private Jwt provider and Jwt provider. Okay, Jwt provider dot generate token and इसमें मुझे ऑथेंटिकेशन यहाँ पर दे देना है, ठीक है। सो ये टोकन हमारा जनरेट हो चुका। अब हमें रिस्पॉन्स रिटर्न कर देना है, ठीक है। तो इसके लिए हमारे पास ऑथ रिस्पॉन्स, ये जो ऑथ रिस्पॉन्स है वो हमें बनाना पड़ेगा। So let me create one class for this and package में कंट्रोलर ना रह के यहाँ पर रिस्पॉन्स, रिस्पॉन्स, ठीक है, फिनिश कर दूंगा इसको। एंड यहाँ पर uh, मुझे दो थिंग्स चाहिए, प्राइवेट स्ट्रिंग, सबसे पहले तो Jwt and private string, यहाँ पर मैसेज दे सकता हूँ अगर मैं चाहूँ तो, ठीक है, या दो चीज़ देते हैं चलो। एंड, uh, डेफिनेटली इसका let me create constructor using fields, auth controller. Okay, अब ऑथ रिस्पॉन्स का जो एरर था वो चला जा रहा है। And, uh, auth response equal to auth response equal to new auth response and, uh, पहले मुझे देना है Jwt, तो मैं यहाँ पर टोकन दे सकता हूँ एंड यहाँ पर मुझे देना है message. Let me give it message. So sign up successfully, sign up success दे सकते हैं या फिर, ठीक है, इतना ही देना है। Let me now return our response. So response entity, new response entity and यहाँ पर auth response, auth response and status देना है। So H T T P status, sorry H T T P status, ये वाला स्टेटस, हाँ, let me remove this state H T T P status code, okay, dot created, okay, क्योंकि यहाँ पर हमारा यूज़र क्रिएट हो रहा है तो मैंने डॉट क्रिएटेड यहाँ पर मैं दे सकता हूँ। ओके, सो यहाँ पर मैं ईमेल जो है वो saved user dot get email दे सकता हूँ, ठीक है, एंड पासवर्ड में भी सेव्ड यूज़र गेट पासवर्ड दे सकता हूँ। ओके गाइस, सो यहाँ पर एक वन मोर थिंग मैंने मिस कर दी है कि यहाँ पर मैंने यूज़र सेव्ड कर लिया, ठीक है, लेकिन यूज़र को सेव्ड करने से पहले मुझे इसका पासवर्ड हैश करना था, ठीक है, जिसके लिए मैं यूज़ करने वाला था पासवर्ड एनकोडर का। So private password encoder and password encoder, सो यहाँ पर जो पासवर्ड है, ठीक है, इसको मैं एनकोड कर दूंगा। यहाँ पर पासवर्ड एनकोडर डॉट एनकोड, ठीक है, इसके अंदर पासवर्ड दे दूंगा एंड ये मेरा पासवर्ड एनकोड हो जाएगा, ठीक है। ओके, सो मेरा पासवर्ड भी एनकोड हो चुका। I think now our sign up is complete. Now let me annotate it with the at the rate. यहाँ पर मुझे मैपिंग लिखनी है, लाइक ये जो हमारी मेथड है वो पोस्ट मैपिंग रहेगी, पोस्ट मेथड रहेगी, ठीक है। मुझे यहाँ पर पोस्ट मैपिंग लिखनी पड़ेगी, पोस्ट मैपिंग। ओके, एंड यहाँ पर मुझे एंड पॉइंट देना है। सो ऑथ तो मैंने दिया हुआ है एंड साइन अप दे देता हूँ, ठीक है, sign up, all right. So ये मेरा काम हो चुका साइन अप के लिए complete. And now let me create one more method and that is nothing but login method. So public response entity, ये भी ऑथ रिस्पॉन्स ही रिटर्न करेगा एंड लॉगिन यूजर हैंडलर, ठीक है, यूजर। ओके, इसके अंदर केवल टू थिंग्स आएगी, पासवर्ड एंड ईमेल। तो इसके लिए हम रिक्वेस्ट लिख सकते हैं, ठीक है। So let me write here login, login request, login. So ये लॉगिन रिक्वेस्ट क्लास हमारे पास ऑब्वियसली नहीं है तो इसको बनाएंगे, ठीक है, एंड uh, इसको रिक्वेस्ट बॉडी से एक्सेप्ट एक्सेस करेंगे। Alright, now let me create this class and uh, इस बार मैं इसका पैकेज दूंगा रिक्वेस्ट, ठीक है, रिक्वेस्ट्स, केवल दो चीज़ें, string email, email and uh, string password. Let me make this to private, इसको भी प्राइवेट बना देता हूँ। Okay, and getter setter method की ज़रूरत पड़ेगी यहाँ पर मुझे, सोर्स So getter setter method use किया है तो मुझे यहाँ पर एम्प्टी कंस्ट्रक्टर भी बनाना पड़ेगा। सो लॉगिन रिक्वेस्ट, या now let me go to here and let me close this. Okay, I think अब मेरे पास कोई एरर नहीं आना चाहिए। रिटर्न नल कर देता हूँ अभी के लिए। Okay, now let's start to implement this. तो सबसे पहले let me take user name and password from here. So user name equal to login request, login request dot get email, and यहाँ पर password equal to login requests dot get password. Okay, password and username यहाँ पर आ जाएगा। इसके बाद इसके बाद मुझे यहाँ पर ऑथेंटिकेशन क्रिएट करना पड़ेगा। So let me authentication, authentication, और ये जो ऑथेंटिकेशन है इसको मैं सिक्योरिटी कॉन्टेक्स्ट हेल्डर में सेट कर दूंगा, इक्वल टू ओके। यहाँ पर मुझे ऑथेंटिकेट, ऑथेंटिकेट मेथड लिखनी है, कंट्रोल जेड, एंड यहाँ पर मुझे देना है user name and password. All right, so guys ये जो ऑथेंटिकेट मेथड है इसको हमें इम्प्लीमेंट करना पड़ेगा एंड ये ऑथेंटिकेट मेथड ऑथेंटिकेशन रिटर्न करेगी। So let me create method, या authentication authenticate string user name and password, दो चीज़ ये लेगा एंड यहाँ पर मुझे इसको इम्प्लीमेंट करना पड़ेगा। सो, इसमें हम इम्प्लीमेंट क्या करेंगे कि पासवर्ड वगैरह चेक करेंगे कि पासवर्ड मैच होता है या नहीं होता है। ठीक है, अगर पासवर्ड मैच होता है तो हम ऑथेंटिकेट रिटर्न करेंगे ऑथेंटिकेशन, अदरवाइज हम एक्सेप्शन थ्रो करेंगे। So let's do this. User details, Spring Security वाली user details and user details equal to custom, custom use, sorry custom user detail, या यही यही कस्टम यूजर सर्विस इम्प्लीमेंटेशन। इसके अंदर हमारे पास कस्टम यूजर डिटेल्स, dot लो, ओके, इसका इंस्टेंस हमें बनाना पड़ेगा, instance. So let me do this private and custom, custom, okay okay okay, let me private custom user service implementation. So यहाँ पर custom user detail user service, user detail service, और कुछ भी रख सकते हैं, ये तो जस्ट वेरिएबल है, ठीक है, मैं ये रहने देता हूँ। Copy, control V, this dot custom user service equal to custom user service. Okay, इसी के साथ गाइस ये मैंने जो पासवर्ड एनकोडर का इंस्टेंस बनाया था ना, वो मैंने यहाँ पर नहीं दिया था, ठीक है। So let me copy this and paste it over here. इसको मैं ऐसे कर लूँगा एंड इसको भी नीचे कर दूंगा, that's it. So this dot password encoder equal to password encoder यहाँ पर दे दूंगा। Now let's complete this. So यहाँ पर अब मैंने कस्टम यूज़र सर्विस का इंस्टेंस बना दिया है, इसके अंदर लोड यूज़र नेम है हमारे पास में, लोड यूज़र नेम, ठीक है। सो ये यूज़र नेम लोड कर लेगा। नाउ यूज़र नेम लोड करके ये चेक करेगा कि यूज़र डिटेल्स हमें मिलती है या नहीं मिलती है। So let's check if user details equal to equal to null, ठीक है, अगर नल है तो हमें एक्सेप्शन थ्रो कर देना है। Throw new bad credential exception. इस बार हम कौन सा एक्सेप्शन थ्रो करेंगे, bad credential exception. Bad, bad credential exception का मतलब कि यहाँ पर यूज़र नेम है जो इनवैलिड है, मीन्स हमारे डेटाबेस में प्रेजेंट नहीं है ये यूज़र नेम, इसका मतलब ये होता है। So bad credential exception, invalid user name, okay. And इसके बाद अब हम चेक करेंगे कि ये पासवर्ड मैच करता है या नहीं करता। तो इसके लिए हमारे पास मेथड है पासवर्ड एनकोडर। पासवर्ड एनकोडर के अंदर हमें एक मेथड मिलेगी, और वो कौन सी मेथड है, मैच करने के लिए, ठीक है, ये वाले मेथड मैच। यहाँ पर फर्स्ट हमें पासवर्ड देना होता है एंड सेकंड सेकंड पासवर्ड जो यूज़र के अंदर ऑलरेडी डिकोडेड पासवर्ड है, वो डिकोडेड पासवर्ड हमें यहाँ पर देना होता है लास्ट में। So user details dot get password, ठीक है। इसी के साथ I will write here. Okay, so ये मैच होता है तो ये ट्रू रिटर्न करेगा। सो ट्रू का मैं यहाँ पर उल्टा कर देता हूँ फॉल्स, मीन्स अगर ये फॉल्स रिटर्न करता है तो मैं थ्रो यहाँ पर एक्सेप्शन कर दूंगा, throw new bad credential exception and यहाँ पर लिख दूंगा इनवैलिड पासवर्ड, इनवैलिड पासवर्ड, ठीक है, इनवैलिड यूजर नेम। यहाँ पर भी थ्री डॉट्स दे देते ताकि थोड़ा सा अच्छा लगे। ओके, अब पासवर्ड भी मैच हो गया, हमें यूज़र डिटेल्स भी मिल गई, तो let's return now authentication here, return new user name password authentication token. Okay, यहाँ पर यूज़र डिटेल्स दे सकते हैं हम, यूज़र दूसरा पासवर्ड नल दे देंगे and user details get authorities, ठीक है। सो ये ऑथेंटिकेट हमारी मेथड कंप्लीट हो चुकी है। Now let's move inside login part. Okay, so authentication के बाद अब ये जो हमें यहाँ से ऑथेंटिकेशन मिलेगा इसको सिक्योरिटी कॉन्टेक्स्ट होल्डर में गेट कॉन्टेक्स्ट करके सेट ऑथेंटिकेशन में ऑथेंटिकेशन सेट कर देना है। अब इसके बाद कुछ नहीं करना, टोकन जनरेट कर लेना है और हाँ, ऑथ रिस्पॉन्स जो है वो रिटर्न कर देना है। So let me copy this part from here. यहाँ पर भी हमने लाइक जब यूज़र रजिस्टर्ड किया था, ठीक है, तब भी हमने क्या किया था, सिक्योरिटी कॉन्टेक्स्ट होल्डर में सेट किया, इसके बाद हमने टोकन क्रिएट किया एंड इसको यहाँ पर रिटर्न कर दिया। सो लॉगिन में भी वही करेंगे। Let me move this, let me remove this. Okay, लेकिन यहाँ पर अब साइन अप की जगह साइन इन मैसेज भेजेंगे, ठीक है। पहले में क्या था, हमने साइन अप किया था तो साइन, साइन अप सक्सेस था, एंड अभी साइन इन किया है तो साइन इन सक्सेस भेजेंगे। All right, now let me define here end point as well. और ये मेथड जो है ये भी पोस्ट मेथड ही रहेंगी क्योंकि हम रिक्वेस्ट बॉडी में डेटा भेज रहे हैं। सो या and sign in, sign in, sign in method, ठीक है।
Okay guys, so I think हमारा ऑथेंटिकेशन पार्ट जो है वो यहाँ पर कंप्लीट हो चुका है। Now let me refresh this and let me take some water. Okay, so अब क्या करते हैं कि इसको पोस्टमैन में चेक भी कर लेते हैं कि इट्स वर्किंग और नॉट। सो पोस्टमैन ओपन कर लूँगा मैं। ओके, एंड, uh, हमारा सर्वर जो है वो 5454 पे रन हो रहा है गाइस, दिखा देता हूँ मैं आपको। अच्छा, यहाँ पर सर्वर कौन से पोर्ट पे रन हो रहा है वो कहाँ पर दिखाएगा, यहाँ पर आप देख सकते हैं Tomcat started on port 5454। Okay, so let's access this API. मैं इसको करता हूँ मैं क्लोज, साइन अप पे जाऊँगा and okay let me open my database as well. So यहाँ पर मैं आपको, हम्म, क्या करता हूँ कि सिलेक्ट डेटाबेस, सबसे पहले तो select database, sorry data, select database, कौन सा डेटाबेस सिलेक्ट करेंगे, e commerce YouTube, e commerce YouTube, sorry select database के लिए हमें यूज़ डेटाबेस करना पड़ेगा या फिर केवल यूज़ लिखना है, यूज़ ई कॉमर्स, सॉरी या ये कमांड था। Okay, database change. Now let's see all the tables. So so tables, okay, so यहाँ पर आप सारे टेबल्स देख सकते हैं, एड्रेस वगैरह की, कैटेगरी की, प्रोडक्ट की एंड यूज़र की टेबल्स मैं दिख-, दिखाता हूँ। ये अभी के लिए एम्प्टी होगी, ठीक है। तो सिलेक्ट स्टार फ्रॉम यूज़र, ठीक है, अभी के लिए एम्प्टी है। Now let's create one user. So first name, last name, email, password and mobile number भी मैंने यहाँ पर दिया हुआ है, लेकिन let me remove this mobile number from here. Okay, and, uh, यहाँ पर five four auth and sign up, ये हमारा एंड पॉइंट मैंने यहाँ पर दे दिया हुआ है। So let me show you this as well, ठीक है। हमारा एंड पॉइंट कहाँ से स्टार्ट हो रहा है, ऑथ से स्टार्ट हो रहा है एंड इसके बाद sign up. So या auth and sign up. Now I have to hit enter. So let me send request and यहाँ पर मुझे एरर मिला है, that is let's check what is this error. Can not invoke generate token, this provider is null. Okay, So, uh, guys I think, uh, user तो क्रिएट हो चुका है, लेकिन जब टोकन क्रिएट होना था तब इसने दिक्कत कर दी है, अ, क्योंकि यहाँ पर हमने Jwt token का जो इंटेंस है ये, ये अभी एम्प्टी है, ठीक है, यहाँ पर हमने इसको प्रोवाइड नहीं किया है। So let me provide this, या फिर हम ऑटो वाइड भी कर सकते हैं, लेकिन ये भी कर सकते हैं। So JWT provider equal to JWT. Okay, now let me, uh, let me make it small and now let me save it. Okay, तो इसको मैंने सेव्ड कर दिया। अब गाइस यहाँ पर मैं फिर से रिक्वेस्ट मारूंगा ना, तब भी मुझे एरर तो मिलेगा ही, क्योंकि ये ऑल, ये जो, हम्म, यूज़र है वो ऑलरेडी क्रिएट हो चुका है। तो ये ईमेल वाला, ईमेल इज ऑलरेडी एग्जिस्ट वाला मुझे यहाँ से एक्सेप्शन देगा। So let me run the and let me show you the exception. Email is already used with another account. बताया था ना मैंने आपको, क्योंकि यूज़र तो ऑलरेडी क्रिएट हो चुका होगा। Now let me show you in database. So आप देख सकते हैं हमारे पास यहाँ पर विकास करके ऑलरेडी वन यूज़र आ चुका है, ठीक है। एंड इसका मोबाइल नंबर नल है, लेकिन पासवर्ड हैश होके आया है, ठीक है। Okay, so now let's create another user. अब क्या करते हैं, विकास वन करते हैं, ठीक है। विकास या फिर राघव लिख देते हैं इस बार, राघव कपूर एंड राघव, ठीक है। Now let me hit the end this API. So I will click on send, not acceptable. Okay, so इस बार इसने कहा है कि not acceptable. Okay guys, so in the auth response क्या हो रहा है कि यहाँ पर Jwt भी स्ट्रिंग है एंड मैसेज भी स्ट्रिंग है। सो मैं कंस्ट्रक्टर का यूज़ करके यहाँ पर, अ, कंट्रोलर में दोनों प्रोवाइड कर रहा हूँ ना, तो ये आई थिंक डिसाइड नहीं कर पा रहा है कि कौन सा टोकन है एंड कौन सा मैसेज है, इसलिए यहाँ पर मुझे, अ, प्रॉब्लम हो रहा है, ठीक है, मीन्स, अ, इश्यू क्रिएट कर रहा है ये। सो मैं इसको सॉल्व करने के लिए what I will do, I can remove this part और लेट इट बी, बट, uh, मैं यहाँ पर गेटर सेटर जनरेट कर लूँगा, ठीक है। एंड गेटर सेटर का यूज़ करके हम इसको सेट करेंगे। Okay, now let me go to auth controller and अब यहाँ पर मैं एम्प्टी ऑथ रिस्पॉन्स क्रिएट करूँगा। अब इसके बाद इस एम्प्टी ऑथ रिस्पॉन्स में, अ, यहाँ पर सेट कर दूंगा set JWT token and, uh, auth response dot set message.
ठीक है, तो साइन अप सक्सेस, ठीक है, ये मैसेज सेट कर दूंगा। And, uh, now what I will do here, let me save this. Okay, and now let me go to here. So when I hit this send button, okay, यहाँ पर कौन सा एरर है, email is already used. So let me change the email. अब मैं क्या यहाँ पर लिख दूंगा, पाब्लो, पाब्लो, ठीक है, Pablo Pandey, Pablo Pandey, and, uh, email भी मैं पाब्लो दे दूंगा। Okay, now let me hit it. Okay, so इस बार इसने मुझे, आ, टोकन जनरेट करके दे दिया है, ठीक है, एंड साइन अप सक्सेस भी आ चुका है। तो सेम थिंग मैं यहाँ पर जो मैंने चेंज किया है ये वाला, ये चेंज मैं लॉगिन में भी कर दूंगा। So let me copy this and I will remove this line and paste it this, and sign up की जगह इस बार साइन इन लिख दूंगा, ठीक है, sign in success. Okay, and now let me save it. So ये मैंने सेव कर दिया। And now let's, uh, sign in the user. Okay, तो साइन इन की आप यहाँ पर एपीआई देख सकते हैं, 5454 पे चल रहा है, auth and sign in. So okay, Ram हमने क्रिएट नहीं किया है, हमारे पास है पाब्लो, पाब्लो को करते हैं Pablo at the rate Gmail dot com and let's hit enter. Okay, so sign in success आ चुका है। And what happen if I give wrong password, so let's see. So यहाँ पर आ रहा है एरर अनऑथोराइज, ठीक है, सो लॉगिन नहीं होगा, अनऑथोराइज आएगा। And when I give right password it will give me token. Okay guys, so यहाँ पर हमारा ऑथेंटिकेशन पार्ट, uh, कंप्लीट होता है, ठीक है। अब, uh, इस वीडियो को यहीं पे रखते हैं। नेक्स्ट वीडियो में हम क्या करेंगे कि इसकी बाकी जितनी भी एपीआई बची हुई है, लाइक प्रोडक्ट को क्रिएट करने के लिए, प्रोडक्ट को गेट करने के लिए एंड रिव्यू लिखने के लिए, ठीक है, फिर रेटिंग लिखने के लिए, वो सभी एपीआई हम नेक्स्ट पार्ट में इम्प्लीमेंट करेंगे, ठीक है। फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में गाइस।